श्री गनेशाय नमहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चढ़ाव आते है वो चंदरमा की स्थिती ले कर आती है और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारी रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते हैं इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के परिणाम ला रहे है दोस्तो इस दिन चंद्रमा आपकी कुणली में 11 भाव में है जी हाँ 11 भाव यानि लाबस्तान लाबस्तान में चंद्रमा के होने से आपके लिए ये दिन काफी बढ़िया रहने वाला है आपको ये दिन लाब जरूर दिलाएगा इस समय में आपकी हर इच्छा, हर मनो कामना पूरी हो सकती है इस दिन सुबह से ही आप उत्साह और जोस से भरबूर रहोगे पेंडिंग कामों को इस वक्त आप पूरा कर सकते है इस दिन आपका मन प्रसंद रहेगा, टेंशन फ्री रहोगे, पॉजिटिव सोच के साथ दिन की शुरुवात करोगे इस दिन आपको कोई ऐसी खुशी भी प्राप्त हो सकती है, जिसके बारे में आपने सोचा तक नहीं इस समय में आपको पारिवारिक सोच मिलेगा, परिवार में भी कोई बड़ी खुशी आ सकती है यह समय निवेश करने के लिए कापी उत्तम है, इस समय में निवेश करने से आपको चार गुना तक फल प्राप्त हो सकता है इस समय में आपकी इंकम में बड़ोत्री हो सकती है आपको इस समय में धनलाब भी हो सकता है अगर आप बिजनेस करते है और वो अगर पार्टनरशीप में है तो बिजनेस पार्टनरशीप में आपको अच्छा लाब इस समय में मिल सकता है इस समय में आपकी मैरिड लाइफ परिवार में प्यार और शांती का माहोल रहेगा परिवार के साथ घूमने फिरने के लिए खुशिया मनाने के लिए काफी अच्छा समय है आपके पार्टनर से और परिवार से इस समय में आपको पूरा सहयोग मिलेगा यह समय यात्राए करने के लिए भी बेहतरीन रहेगा य अगर भविश्य की निर्णे लेना चाहते हो या अपने प्यार का इजहार करना चाहते हो तो समय आपके लिए अनुकुल रहेगा। आप गरहन कर पाओगे। इस समय में आप जैसे चाहोगे वैसे रिजल्ट्स भी ला सकते हो। मेहनच जारी रखना ज़रूरी रहेगा। ये हर तरे से शुब रहेगा। इस दिन का पूरा लाब उठाए। अटके पड़े काम इस दिन पूरे कर ले और इस दिन को पूरी तरे से एंज्जॉय करने की कोशिश जरूर करे। इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा। आप एनरजिटिक रहोगे, स्वास्त और मस्त रहोगे। उठाह और जोस से भरपूर रहोगे इस दिन का पूरा लाब जरूर उठाए। इस दिन आपके लिए ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा। और आठ अंक इस दिन आपके लिए लखी साबित हो सकता है। दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है। लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुंडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है के आपके राशी पल परिणाम में बदलाव दिख सकता है। इसलिए राशी फल को एक मार्ग दरशन के तोर पर लिया सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है। अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है। परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटन प्राइगटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिती में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दर असल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित क करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरप एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पातें इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आती है कही भी जूते चप चपल डायरेक्ली उतार देते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चप के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चप के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चप के उपर कबार जमा दिखता है जी हा इस वज़े से घर के चट को पूरी तरे से साप रखें, क्लीन रखें। साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है। वह जगाई ऐसी है के सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं, तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है। साथी दोस्तों, अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मौजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाड़ू, गमला, इत्या दी, तो आप इन सामानों क अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए, वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है, आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है, तो घर में ऐसी चीजों का मौजुद होना शुब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर आने लगता है, आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है, इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है, इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है, दोस्तों एक अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते हैं, क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है, हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है, तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा, तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके, हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं, तरक्की ला सकते हैं, धन ला सकते हैं, मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है, तो इन चीजों को जरूर आजमाएं, इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें, धन्यवाद